Hello dear students, welcome to my channel Apex Institute of Competitive Exam. बहुत सारे स्टूडेंट्स का क्वेरी आने के बाद कि sir West Bengal Audit and Accounts Service का प्रिपरेशन हम किस तरह से करें, कौन सा बुक्स हम लोगों को फॉलो करना है, सर मार्क्स कैसा रहता है, optional paper कौन सा स्कोरिंग है, क्या optional paper ले, थ्योरी थ्योरी ले या फिर प्रैक्टिकल पेपर ले। तो ये वीडियो में उन तमाम क्वेरी का आपको आंसर मिल जाएगा, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। जैसा कि आप देख सकते हैं कि West Bengal Audit and Accounts exam जो है तीन स्टेजेस में होता है। पहला prelims स्टेज, दूसरा मेंस और थर्ड है पर्सनालिटी टेस्ट। तो prelims का जो एग्ज़ाम होता है वो बेसिकली आपका 200 मार्क्स का होता है, जो कि पूरा एमसीक्यू क्वेश्चन रहता है, यानी कि चार ऑप्शन रहते हैं विथ वन थर्ड नेगेटिव मार्क्स। अगर आप गलत देते हैं एक जवाब तो आपका पॉइंट थ्री थ्री मार्क्स डिडक्ट होता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कि prelims में पहले जो है इंग्लिश जो कि 50 मार्क्स का रहता है, business maths and stats 35 marks का, कॉस्ट एंड अकाउंटेंसी 40 मार्क्स का, constitution with special reference to NITI Aayog, planning commission, finance commission, ये सब 35 मार्क्स का रहता है। और GK, history, Indian national movement, geography, reasoning, current affairs, ये सब 40 मार्क्स का रहता है। तो कुल मिलाकर आप देखिएगा तो यहाँ पर 200 मार्क्स का है। तो जो कैंडिडेट जो कॉमर्स से है सिर्फ वही ये एग्ज़ाम में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, साइंस और आर्ट्स वालों को इस एग्ज़ाम में पार्टिसिपेट करना नहीं मिलता है। तो जो कॉमर्स के कैंडिडेट है जो कभी कंपटीशन का प्रिपरेशन नहीं किया, उनके लिए ये बहुत अच्छा मौका है, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बिजनेस मैथ्स और स्टैट्स और कॉस्ट एंड अकाउंटेंसी ये 75 मार्क्स का हो रहा है और इंग्लिश कॉमन रहता है 50 मार्क्स का। तो आप देख सकते हैं कि 125 मार्क्स जो है वो आप ईजिली, आप अगर अच्छा से अपना ग्रेजुएशन में पढ़ाई किए हैं तो आप 125 मार्क्स ईजिली कवर कर पाएंगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि बाकी 75 मार्क्स को किस तरह से पढ़ना है। तो यहाँ पर मैं बोलूँगा कि कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन आप अगर अच्छा से पढ़िएगा तो वहाँ से आपका 35 मार्क्स सिक्योर हो जाएगा। तो ये है prelims का, prelims में कितना मार्क्स का रहेगा नहीं रहेगा ये मैंने बताया। अब prelims जब कोई क्रैक करता है इसका कट ऑफ कितना होता है prelims का, क्या optional paper लेना ज़्यादा स्कोरिंग होता है, ये तमाम चीज़ मैं बत-, बताऊंगा आप लोगों को। इस वजह से वीडियो को आप लोग एंड तक ज़रूर देखें और अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। मेंस पेपर जो होता है, मेंस 800 मार्क्स का होता है, जो कि दो पेपर में डिस्ट्रीब्यूट होता है, एक कंपलसरी पेपर एक optional paper. कंपलसरी पेपर जो है आपका जो सभी कैंडिडेट का रहेगा, एक है इंग्लिश 100 मार्क्स का, आपका लैंग्वेज जो है हिंदी है, अगर हिंदी उर्दू है तो उर्दू, बंगाली है तो बंगाली, वो 100 मार्क्स का रहेगा। जीके एंड करंट अफेयर्स का पेपर ये हंड्रेड मार्क्स का रहेगा। बिजनेस मैथ्स एंड स्टैट्स ये भी हंड्रेड मार्क्स और ऑडिटिंग हंड्रेड मार्क्स का रहेगा। optional paper जो है आपका, optional paper तीन ग्रुप रहता है, तीन ग्रुप में से आपको हर एक ग्रुप से एक एक करके optional paper लेना पड़ेगा। Each optional paper will consist of hundred marks. जैसे कि आप देख सकते हैं कि ग्रुप ए, ग्रुप ए में जो है आपका तीन पेपर है, macro economics and public finance, Indian financial system यानी आईएफएस, और थर्ड है economic principle Indian economics problem. यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि अगर आपको अच्छा स्कोर करना है ऑप्शनल तो आप इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम लें। दूसरा आपका है ग्रुप बी, बीआरएफ यानी बिजनेस रेगुलेटरी फ्रेमवर्क, कॉस्ट और एडवांस अकाउंटेंसी। तो यहाँ पर आप कॉस्ट ले सकते हैं क्योंकि कॉस्ट में मार्क्स अच्छा स्कोर होता है। और थर्ड जो है आपका ग्रुप सी से business management, direct and indirect tax और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। तो आप यहाँ से ले सकते हैं बिजनेस मैनेजमेंट। ये अकॉर्डिंग टू मी, ये मेरे पर्सपेक्टिव के हिसाब से ये सबसे ज़्यादा स्कोरिंग पेपर है। वैसे आप अगर अच्छा लिखते हैं, आपका प्रैक्टिकल अच्छा है, अगर आप सम सही से सॉल्व कर पाते हैं, अगर अच्छा से लिखिएगा तो उसमें भी मार्क्स मिलते हैं। अगर कोई थ्योरी अच्छा से लिखता है तो थ्योरी में भी मार्क्स, मार्क्स मिलता है। ये एक मिथ है, ये बहुत कोई बोलता है कि थ्योरी पेपर में मार्क्स नहीं मिलता है या प्रैक्टिकल पेपर में मार्क्स नहीं मिलता है, ऐसी बात एकदम नहीं, ये एकदम गलत बात है। जो मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स हैं जो प्रैक्टिकल पेपर लिए थे वो भी ऑडिट एंड Accounts ऑफिसर बने, कुछ ऐसे भी फ्रेंड्स हैं जो थ्योरी पेपर लिए थे वो भी एक ऑडिट एंड Accounts ऑफिसर बने। तो इसलिए मैं बता रहा हूँ, लेकिन मेरे पर्सपेक्टिव के हिसाब से अगर आप आईएफएस, कॉस्ट और बिजनेस मैनेजमेंट का कॉम्बिनेशन लेते हैं तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब आपको सवाल पैदा होता है कि prelims के लिए आपको कौन-कौन सा बुक्स फॉलो करना है। तो बुक्स के लिए मैं आप लोगों को बोलूँगा कि इंग्लिश के लिए आप एसपी बख्शी का बुक फॉलो कर सकते हैं, बहुत ही अच्छी किताब है वो। इंग्लिश में आप देखिए तो सिनोनिम्स, एंटोनिम्स, यही सब चीज़ आता है, one word substitution, direct indirect, ये सब ज़्यादातर दिया रहता है वहाँ पर। कॉन्स्टिट्यूशन के लिए तो बेस्ट बुक है, बाइबल है ये हेम लक्ष्मीकांत की। रीजनिंग के लिए आप फॉलो कर सकते हैं आर एस अग्रवाल। मैथ्स और स्टैट्स के लिए आप घोष एंड साहा का भी बुक देख सकते हैं या फिर एस एन दे भी देख सकते हैं। कॉस्ट के लिए मैं आप लोगों को बोलूँगा कि कोई भी बेसिक बुक आपका जो ग्रेजुएशन में आपने पढ़ा है, कोई भी बेसिक बुक वो आप पढ़ सकते हैं। अकाउंटेंसी के लिए भी सेम है, आप कोई भी ग्रेजुएशन का बेसिक बुक पढ़ सकते हैं। और जीके के लिए आपको तरुण गोयल देखना है। अब यहाँ पर आप देखते होंगे कि यहाँ पर तो सर हिस्ट्री है, इंडियन नेशनल मूवमेंट है, ज्योग्राफी है, करंट अफेयर्स है, तो ये सब मैं किस तरह से कवर करूँ। तो अगर आप स्ट्रैटेजी अगर देखिएगा तो ये रहेगा कि हिस्ट्री बहुत ही वास्ट रहता है, इंडियन नेशनल मूवमेंट बहुत ही वास्ट रहता है, जहाँ से आपको आठ से दस नंबर का क्वेश्चन आता है। ये दो सौ prelims का क्वेश्चन में दस नंबर का हिस्ट्री और आईएनएम से क्वेश्चन आता है।
तो अगर 10 नंबर के लिए आप इतना ज़्यादा अगर इसमें डेडिकेट कीजिएगा, डेडिकेशन दीजिए, तो अदर सब्जेक्ट आपका छूट सकता है। तो अगर आप कंपटीशन से आपका दूर तक रिश्ता नहीं है, आप बीस डब्ल्यू बी सी एस या कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम में प्रिपरेशन नहीं की या हिस्ट्री आपको पढ़ने में अच्छा नहीं लगता है, तो आप हिस्ट्री और I N M को छोड़ सकते हैं। बाकी ज्योग्राफी से भी 8-10 क्वेश्चन रहता है, ज्योग्राफी आप पढ़िए। और इकोनॉमिक्स देखिएगा, यहाँ पर कहीं आपका सिलेबस वगैरह में आपको नज़र नहीं आएगा, लेकिन हाँ क्वेश्चन ज़रूर आता है इकोनॉमिक्स से, तो इकोनॉमिक्स भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है prelims के एग्जाम में। आपको जो करना है प्रीली क्रैक करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो है, आप कॉन्स्टिट्यूशन को अच्छा से पढ़िए। कॉन्स्टिट्यूशन में NITI Aayog, planning commission, finance commission, controller auditor general, AG, ये सब जो है फाइनेंस से रिलेटेड जितना चीज़ है आपको वो बहुत ही अच्छा से पढ़ना होगा। उसके बाद आप अपना जो सब्जेक्ट है, कॉस्ट है या अकाउंटेंसी है, इसको अच्छे से पढ़े, बिजनेस मैथ्स और स्टैट्स को अच्छे से पढ़े, तो आप देखिएगा कि आसानी से आप जो है इस एग्ज़ाम को क्रैक कर पाइएगा। हिस्ट्री, बहुत सारे लोग ऐसे कि सोचते हैं कि हिस्ट्री है, I N M है, ज्योग्राफी है, ये एग्ज़ाम बहुत टफ है। तो मैं आप लोगों को कह दूं कि ये एग्ज़ाम बहुत ही सिंपल है क्रैक करना, क्योंकि मैंने भी ये एग्ज़ाम क्रैक किया है। WBCS और ऑडिट एंड Accounts, चूँकि मैंने दोनों एग्ज़ाम क्रैक किया है, इस वजह से मैं बोल रहा हूँ, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि ऑडिट एंड Accounts का एग्ज़ाम क्रैक करना is very easy as compare to WBCS। मैंने जितना एफर्ट WBCS में दिया है, मैंने उसका 25 टू 30% भी एफर्ट ऑडिट एंड Accounts में नहीं दिया। But you have to study very smartly. अगर आप स्मार्टली पढ़ते हैं तो you can easily crack audit and accounts exam. अब ऑप्शनल तो मैंने आप लोगों को बता दिया कि क्या लेना है आप लोगों को ऑप्शनल। बाकी आप लोग का इंडिविजुअल प्रेफरेंस हो सकता है कि आप लोगों को जो सब्जेक्ट अच्छा लगता है, आपका जो सब्जेक्ट अच्छा है वो आप सब्जेक्ट ले सकते हैं। उसके बाद बुक्स की कौन-कौन सा फॉलो करना ये मैंने आपको बता दिया। अब यहाँ पर बहुत सारा लोगों का ये भी सवाल उठता है कि सर यहाँ इसमें ऑडिट एंड Accounts में कट ऑफ कितना होता है। बहुत सारा मैंने वीडियो देखा यूट्यूब पर जहाँ पर बहुत सारे लोग जो है बता रहे कि 115, 120, 125 तक का कट ऑफ किसी किसी ने कहा है। तो ये बिल्कुल गलत है। ऑडिट एंड Accounts का कट ऑफ कभी भी 100 प्लस कभी नहीं गया है। इस वजह से मैंने पूरा कंपाइल किया है कि कट ऑफ आखिर इसका जाता कितना है। तो मैंने आरटीआई के थ्रू ये, ये सब इंफॉर्मेशन कलेक्ट किया है। आप देख सकते हैं कि 2016 में इस एग्ज़ाम का General के लिए कट ऑफ हुआ था सिर्फ 62.42, OBC का 58.47, OBC बी का 62.18, SC का आप देख सकते हैं कि 45.97 और ST का जो है 36.24। 2018 में 77 इसका कट ऑफ हुआ था General के लिए, 52 OBC के लिए, 71 OBC B के लिए, 61 SC के लिए और 54 ST के लिए। 2019 में देखिए 78.33 General के लिए, OBC के लिए 63 है, OBC B के लिए 70 है और SC के लिए 52, ST के लिए 51। 2020 में 86.67 आया है General का कट ऑफ और OBC का 84.67, OBC B का 82, SC का 66.67 और ST का 57.33। तो ये रहा इसका कट ऑफ। यहाँ पर कहीं पर भी आप लोग नहीं देखे होंगे कि 100 प्लस इसका कट ऑफ हुआ होगा। 2021 का अभी तक रिजल्ट नहीं आया नहीं है, लेकिन होपफुली जिसका 90 प्लस अगर आ रहा है, 90 प्लस और बिलो 100 है अगर किसी का, 100 जिसका प्लस है वो तो एकदम अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए मेंस के लिए, आपका नाम आएगा ही आएगा। लेकिन जिसका 90 प्लस है उन लोगों का भी चांस है पुराने का। हाँ, यहाँ पर मैं एक बात ज़रूर बताना चाहूँगा कि अभी जो पीएससी का West Bengal Public Service Commission का जो पैटर्न चल रहा है, जो कट ऑफ पैटर्न चल रहा है, वो अभी थोड़ा सा बढ़ रहा है, क्योंकि वो लोग कम कैंडिडेट्स को बुला रहे हैं। वन इस टू टेन के रेशियो में कैंडिडेट्स को बुलाया जा रहा है मेंस में, और उसके बाद मेंस से वन इस टू थ्री के रेशियो में इंटरव्यू में कॉल किया जा रहा है। तो इस वजह से कट ऑफ थोड़ा हाई जा रहा है। तो आप लोग अगर थोड़ा सा अच्छा से प्रिपरेशन करें तो you can easily score 100 to 110 marks, easily you can, uh, score. तो आप लोगों को स्कोर करने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो आप इंग्लिश ऐसा रहता है यहाँ पर prelims में कि इंग्लिश में you can easily secure 30 to 35 marks. आपको करना क्या है, आपको इसका प्रीवियस ईयर का इंग्लिश का क्वेश्चन अच्छा से पढ़ना है। प्रीवियस ईयर में मैं बोलूँगा कि ये आप ऑडिट एंड Accounts में का prelims में एग्जाम मतलब बैठिएगा, पार्टिसिपेट कीजिएगा, लेकिन आपको WBCS का जो, अ, इंग्लिश का जो 10 ईयर्स है वो आपको अच्छा से पढ़ना होगा, क्योंकि WBCS का बहुत सारा क्वेश्चन मैंने देखा है कि ऑडिट एंड Accounts का prelims में एग्जाम में आया है। तो आप वहाँ से अगर 10 ईयर्स अच्छा से कीजिए तो you can easily secure 30 to 35 marks. जिसका इंग्लिश अच्छा है they can, uh, score, uh, 40 to 45 also. Business maths and stats, it's all depends कि आपका सब्जेक्ट ये बिजनेस मैथ्स और स्टैट्स कैसा है। इसके लिए आप बुक एस एन दे या फिर घोष एंड साहा का बुक फॉलो कर सकते हैं। इसमें आपको जिस तरह से हम लोगों ने प्रैक्टिकल सम बनाए, लेकिन हम लोगों ने जो ग्रेजुएशन में बनाया वो हम लोग, अ, लेंदी मेथड वगैरह मार्क्स आता था, 5 मार्क्स का, 6 मार्क्स का, 10 मार्क्स, 8 मार्क्स का क्वेश्चन। यहाँ पर आपका तो मल्टीपल चॉइस रहेगा, तो उस हिसाब से आपको, अ, सॉर्ट आउट करना है, पूरा, उम, सॉल्व करना है, बनाना है सब। कॉस्ट एंड अकाउंटेंसी में, कॉस्ट में आपको सिंपली देखिए यहाँ पर 40 मार्क्स है, तो कभी-कभी क्या होता है कि 20 मार्क्स का कॉस्ट, कभी, अ, 20 मार्क्स का अकाउंटेंसी आता है। कभी क्या होता है कि कॉस्ट से कुछ कम क्वेश्चन आ गया, 15 या 16 क्वेश्चन आ गया, और यहाँ से 25 या 24 क्वेश्चन अकाउंटेंसी से आ गया। सबसे ज़्यादा मैं बार-बार बोल रहा हूँ आप लोगों को, कॉन्स्टिट्यूशन आप लोगों को बहुत ही अच्छे से पढ़ना होगा, क्योंकि ये बहुत ही स्कोरिंग है। साथ में आपको इकोनॉमिक्स भी पढ़ना है।
और करंट अफेयर्स, करंट अफेयर्स आप कोई भी अच्छे मैगजीन से या फिर Apex Institute of Competitive Exam का खुद एवरी मंथ का करंट अफेयर्स आता है, वो आप पढ़ सकते हैं, वो इनफ होगा करंट अफेयर्स के लिए। तो ये आपका मेरे ख्याल से आपको ये समझ में आया होगा कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको समझ में आएगा कि किस तरह से आप लोगों को ऑडिट एंड Accounts का प्रिपरेशन करना है। अब यहाँ पर मैं बता दूं कि एपेक्स इंस्टीट्यूट जो एक, एक बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है in the field of West Bengal Audit and Account Service, क्योंकि 2017 में हम लोगों को, हम लोगों के इंस्टीट्यूट से तीन कैंडिडेट पास किए थे। 2018 में वहीं पर वो कैंडिडेट छः हो गए और अभी जो 2019 का जस्ट अभी रिजल्ट एक महीने पहले निकला है, वहाँ पर हम लोगों का दस कैंडिडेट ने पास किया है। 2018 में जहाँ पर छः कैंडिडेट पास किए तो उसमें जो रैंक, तो सॉरी यहाँ पर रैंक टू लिखा गया, 2018 में एक्चुअली रैंक थ्री जिन्होंने सिक्योर किया था वो हमारे इंस्टीट्यूट से थी और 2019 में रैंक टू वो हमारे इंस्टीट्यूट से ही है। तो होपफुली वी आर होपिंग के नेक्स्ट ईयर हम लोग का रैंक वन भी कोई कैंडिडेट ज़रूर आए। तो ये रहा हम लोगों का ऑडिट एंड Accounts से रिलेटेड। बेसिकली ये वीडियो मैंने बनाया सिर्फ और सिर्फ प्रीली से रिलेटेड। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो डेफिनेटली मैं मेंस का प्रिपरेशन आप लोगों को कैसे करना है, मेंस के लिए कौन सा बुक आप लोगों को फॉलो करना है, ये मैं आप लोगों को बताऊंगा उस वीडियो में। और अभी फॉर्म तो आ चुका है, फोर्टीन ऑफ दिसंबर से फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो चुका है। तो जो अभी तक जिन्होंने नहीं फॉर्म फिलअप किया है वो काइंडली फॉर्म को फिलअप कर दें। जिनका वन टाइम रजिस्ट्रेशन नहीं है वो पहले वन टाइम रजिस्ट्रेशन करें, उसके बाद आपको एक यूज़र आईडी और पासवर्ड मिल जाएगा, उसके थ्रू आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। जिनका ऑलरेडी वन टाइम रजिस्ट्रेशन किया हुआ है वो अपने यूज़र आईडी और पासवर्ड से लॉगिन कीजिए और फॉर्म को फिलअप कर लीजिए। टाइम वेस्ट मत कीजिए, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके स्टडी पर फोकस कीजिए और स्मार्टली अगर पढ़िएगा तो यू कैन ईजिली क्रैक। और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और यहाँ पर मैंने जो भी मैं मुझे बताना था मैंने बता दिया। आप लोगों को कुछ क्वेरी अगर हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख सकते हैं। Bye bye.